नहुंश्का बच्चो एंध लास आज हम इंग्लिश के अंदर इस वीडियो में हम इस लेटर टू गोर्ड का पड़ेंगे इसका पहले पार्ट जो है पढ़ाया जा चुका था परेग्राफ वहां तक आगे कि चाहर तक पढ़ा दिया था अब हम पढ़ेंगे परेग्राफ न दियाग्राफ नमबर चार की थोड़ी सी में बात बताना चाहूंगा मैं बताया था आपको कि लेंचो ने सोचा कि यह चल्दी से तुफान बिच जाएगा लेकि तुफान नहीं बीता और वहां बारिश हो भी रही और का कहते हैं ओले पढ़ते रहे इसमें यहां तक करा द अब उसने अपने लड़कों से कहा दुखी होके तब हम चलते हैं पैरेग्राफ नमर पाच पे क्या कहा उसने लेंचन है एक प्लेग्यों अफ लॉकटर्स गुड हैव लेफ मोर देन दिस एक टिड़ी दल भी इससे अधिक छोड़ देता है लेकिन ओलो ने तो कुछ नहीं छोड़ा इस साल हमें कोई अनाज नहीं मिलेगा यह रात सभी के लिए दुख दाई थी और आवर वर फर नथिंग और नथिंग का अर्थियां पर यह है कि हमारा सारा कारे का कोई अर्थ नहीं अर्था था हमारा सारे कारे की महनत बेकार चली गई there is no one who can help us और ऐसा कोई दिखाई देता जो हमारी मदद कर सके we will go all hungry this year भूग अंगरी माने भूग इस साल हम सब भूगें रहेंगे बट इन धार्ट अफ अफ ऑल वू लिज इन देट सोलेटरी हाउस इन दे मिडिल अफ दी वैली दियर वाजे सिंगल हॉप हैं फ्रॉम गॉड लेकिन बट माने लेकिन in the hearts माने हिर्दे में of all लेकिन सभी के फूल लेव जो रहता है in that solitary एकानत स्मूप से रहता है उस घर में रहता है दे मिडिल उस भीच में ऋगाटी के बीच में जो वैली घाटी के बीच में जो एकानत घर में जो लोग रहते हों के हिर्दे में एक बात थी किवल एक आशा थी Help from God ईश्वर से मदब Do not be so upset Do not be upset का अर्थ है परिशान परिशान होने की जुरूत नहीं है Even though he seems like a total loss यद भी ये सारा नुक्सान दिखाई देता था से माने प्रतीत होता है A total loss माने कुण नुक्सान Remember याद रखो No one dies of hunger भूख से कोई नहीं मरेगा Dies of hunger भूख से मरना भूख से मरना भूख से मरना That is what they say No one dies of hunger यह की इसले की तो कहते हैं कि कोई भूख से नहीं मरेगा All through the night उस संपून रात Lancho thought Only of his one hope के वर एक उसकी काशा थी The health of God भगवान से मदर Whose eyes इसकी आखे As he had been instructed जैसे ही उसकी आखे सब कुछ जान लेती हैं Instructed वाने निर्द जान से लेती हैं निर्देशित हो जाती हैं See everything सब कुछ जान जाती हैं Even what is a deep One's consigns कि उसकी इश्वर की आखे जो है हर वेक्ती के दिल की गहराई के अंदर था की बातों को जान लेती हैं Consigns महान है अंदर की बात अंदर की बात लेंचो एक बैल की तरह कारे करने वाला वर्किंग लाइक अनिमल मुनिश्य की रूप में जानवर की तरह कारे करने वाला व्यक्ति था कहने के मतलब यहां Ox of a man यहां पर Ox सब्द का प्रियोग महनती व्यक्ति के लिए क्या गया है जिस प्रकार से बैल जो होता बहुत महनती होता है उसी प्रकार से जो है लेंचो जो है मतलब बहुत कठिन परिशम करता था इन दा फिल्ड अपने खेट में बट स्टिल यह नूँ आउ तू राइट लेकिन इतना करने के बाद भी उसे पढ़ना लिखना आता था लिखना आता था नूँ माने जानता था जान ता जान जानता था कि फॉलोइंग संडे अगले दिन जब दिन निकला यह बिगन तू राइट अ लेटर बिगन तू राइट अ लेटर वस्ने एक पत्र लिखना सुरू करा पत्र लिखना चुरू किया जब अगली दिन संडे के दिन तब दिन निकला और उसने जो है एक पत्र लिखना शुरू कर दिया और उसे ले के वो सहर जाएगा और उसे मेल गरते लिद मेल माने डांग घर में डाल देना पॉच्छो दागर वह वह उती ही जगह होती जहां पर चुठ्धिया भेजते हैं और चुठ्धिया आती है तो एक डिपार्टमेंट होता है डागर पॉस्ट ऑफिस तो उसमें हम जो चुठ्धिया डालते हैं उसको मेल कहते हैं मेल माने देश देना कुछ चिठ्धी पत्र गड़ा तो लेंचन अपनी चिठ्धी जो है वह उसे वहां डालेगा सहर में इड वाज नथिंग लैस्ट दैन ए लैटर तुग यह इसमें कुछ नहीं था किवल एक इश्वर को लिखागा है पत्र था लैटर तुग वाई हम दू मैं और मेरा परिवार इस साल भूके मर जाएंगे मुझे सो रुपो की ज़रुरत है पैसी जो होता है सो रुपे की सो रुपे इन ओडर तो सो माई फिल्ड अगें सो मने बी बोने के लिए जैसर खेती में बीज बोने के लिए तो खेत को दुबारा बोने के लिए मुझे सो रुपे की आवश्यक्ता है एंड लिए अंटिल दा क्रॉप कंस विकंग विकाउस दी है लिस्टो जब तक की दूसी फचल नहीं आती मुझे सो रुपे क्या हुश्यक्ता है कि मैं दुवारा से खेती कर सकूं क्योंकि ओलो ने उसने अधूरी बात दिखाई लिखी कि कि उसने कारण बदाया कि मुझे दुवारा फासल बोदी है यह रोट उसने यह भी लिखा टूगा इश्वर को तो मतलब है सेवा में भगवाल जम चिठी लिखते हैं तो जिसको चिठी भेज रहे बच्चों उसके पड़ टू करके लिखा जाता सेवा में जैसे आप स्कूल में प्रिंसिपल को लिखते हैं एप्लेक्शन तो लिखते हैं न तो यहां मतलब होता है सेवा में तो उसने उपर चिठी में लिखा टू गौर्ड सेवा में भवाल ऑन लिफा पेपर लेटर इंसाइड एंड स्टिल ट्रबल और उस पत्र में अभी भी कुछ दिक्कत थी वेंट टाउनों से लेके पर पहुचा ही प्लेजट इस टैंप ओन दी लैटर तब उसने चिठी के ऊपर मोहर लगाई स्टैंप पाने होता है लेज इस टैंप मतलब मोहर लगाना कि अब उसने चिठी के पर एक मोहर लगा है कि चिठी पर टिकट लगया होते हैं तो लगा के चिठी के लगे टिकट को काटा जाता से बदल जाता कि इस टिकट लगा रखा तो चिठी चली जाती है कि हैं और इंटूदी मेल्बोकस और उसको किस बडर्बास बढ़र में डिबबास जाता है जिसमें चिठी आंजा सको मेल्बोकस और तो उसमें उसके इंदर डो टिने उसके लह व्यक्याट निए Leute इंप्लोईज मनें कारे करने वाला कर्मचारी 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 ना जाता था आल्सों एड़ी पोस्ट ओफिस और ऑफिस में कुछ कारे भी करता मदद के वेंट वीज बॉस लाफिंग हर्टली तो अपने मालिक के पास यानि जो ऑफिस में जो बड़े अधिकारी थे अधिस्टि कोलकर हस्ते वें उसने वह उस्याने टिकाया ईट अधिकाया ज़त mają एक मार्ट को देखा जाएक हए अपने मालिक के पास ज पुरे लिए ब्लेक पोस्ट मैं एक उस्ट मैन के कारे करते हैं अपने जीवन में ओप नार्डबर कर दो तो इसकी तनी जिंद्धी कि उससे अपने जीवन लिखा पटर कभी नहीं देखा तकि किसी ने लिखाएंट का एड्रस की नीघ ता तो तो इसके को देखके उसे यहरा दी होई जब पोस्ट मास्टर एफेट एमियेबल फैलो और उस पोस्ट आफिस का जो अधिकारी ताओ एक मोटा था थोड़ा एक मोटा था है मित्रवत एमियेबल फैलो मित्रवत मिलंसा के हम कहे रहे हैं ब्रोक आउट लाफिंग उसकी भी हसी फूट पड़ी ब्रोक आउट वाने फूट पड़ी और बहुत जल्दी और बहुत जल्दी वो गंबीर हो गया और उसने जो पत्रवब ने डैस पर टेबल के पर रखा वाट फैट उसने का कितना विश्वास वाट फैट कितना वड़ा विश्वास हमें उसका विश्वास बनाया रखना चिये है दफैट का मतब है विश्वास बनाया रखना विश्वास बनाया रखना वो रोट इस लेटर जिसने पत्रवब लिखा है starting आपे correspondence with God उसने कहा कि इसका ईश्वर से correspondence का अर्थ है यहाँ पे पत्राचार पिठी का भेजना फिर उसका जवाब आना फिर उसका पत्र बेज के उसकी बारे पूछना तो पत्रों के आदान प्रदान को correspondence कहते हैं तो उसने कहा कि इश्वर से इसका correspondence बना रहे correspondence C-O-R-E-S correspondence P-O-N-D-E-N-C correspondence पत्राचार अब हम चलते हैं paragraph नमबर 6 पे So in order to shake the writer faith in God इसलिए कि उसका विश्वास ना टत्बगाए पत्राइश्वर से ले The postmaster come up with an idea उसके दिमार के विचार आया answer the letter उने का पत्र का उत्तर दिया जाए but when he opened it लेकिन जब उसने से खोला it was evidently खालिटा that to answer its case को जवाब देना है He needed a something more than good will और इस पत्र में अच्छाई की अवशक्ता थी good will माने अच्छाई भलाई थी ink and paper और एक पत्र को लिखने के लिए ink क्या वशक्ता थी पाकागल्स की but he struck to his resolution लेकि उसने अपने बाद जाए रखी he asked for money from his employees उसने अपने काम करने वाद उसे पैसे मांगे ask पैसे मांगे he himself gave part of his salary उसने अपनी तंखा का भी एक भाग दिया and several friends of his work obliged to give something for an act of charity और उसके जो कार्णे करने वाले जो उसके ऑफिस में दोख थे उन्होंने सब ने उसना कुछ भलाई के कार्णे के लिए उसमें पैसे दिये for an act कार्ण है याँ पे charity भलाई के लिए भलाई एक तू चंदा मतलब जब हम कोई किसी के भला करते हैं तो हम पैसे खटा करते हैं for an act of charity और obliged मतलब है सैमती से अपने उन्होंने अपने आपको उसमें पैसे दिये अपने दिगारी को की वैस उसका भला हो जाए it was impossible for him to gather together the hundred पैसो possible माने होता है संभाव और impossible माने है आ संभाव परिशानी आ संभाव क्योंकि सो रुपे खटा करना थोड़ा मुश्किल था so he was able to send the farmer only little more than half इसलिए उन्होंने उसकिसान को आधे से थोड़ा अधिक पैसे ही उसे भीज़े यानि आधा सो का आधा पचास और लिटिल मोर वाने थोड़ा सा हो रहा थी क्या नी सत्तर या पिछत्तर पैसे रुपे उसे भीज़ दिये he put the money in end और उन्होंने उस पैसो को पतर में डाला address to lancho और उसके उपर address लिख दिया lancho को मिले and with them a letter containing only a single words as a signature guard और उसके पतर के अंदर अंत में उसने उन्होंने क्या आगा है ईश्वर नाम के sign कर दे कि इश्वर ने भेजें सिग्नेशर कर दिये और signature अस्ताक्षर कि जैसे हम application लिखते हैं तो हम अपना नाम लिखते हैं तो इससे प्रकार से उसके पतर में गोड जैसे उन्हों गोर्ड ने पैसे भेजे लिख दिए आईए हम चलते है paragraph no. 7 और 8 पे the following Sunday अगले इत्वार लैंचो का में bit earlier usual to us अगले इत्वार लैंचो थोड़ा जल्दी आ गया जैसे उसके आदत थी उसने अपने आदत के अंसवार पूछा if there was a letter for him उसने का कि मेर ले कोई पत्र है it was the postman himself who handed the letter to him while the postmaster experiencing the contentment of man who has performed a good deed looked on from the doorway of his office it was the postman himself वो postman उसने खुद ही उस पत्र को सौब दिया हैंड इंड माने होता है सौब देना तो ही उसे अपना पत्र दे दिया और postmaster जो था जो एक अनुभवी और संतोस लायक वेक्ती था contentment का अर्थ है मतलब धहरेशील वेक्ती has performed जिसने पेश किया एक good deed भलाई का गारे good deed माने भला का रे भलाई का गारे good deed look on from the doorway of his office जो अपने office में बैठ का रूए सब चीद देख रहा था वो एक धहरेशील और एक अच्छा वेक्ती था लैंचो शोर्ट नॉंट दस स्लाइटेस्ट सर्प्राइज और सिंग दा मनी जब लेटर उसे मिल गया तो लेंचों ने आप सीधी सर्प्राइजिंग कारतियां पर है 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 रानी स्लाइटिस्ट का मतलब है सीधी ही उसने अपनी है रानी तो नहीं जटाई कि भाई ती जल्दी मुझे पत्र मिल गया इसका पैसा ही मिल गया इसका कितना आत्म विश्वास था उसका कितना विश्वास था लेकिन जब उसने पत्र खोला और पैसा हो गिना तो भाई जल्दी नराज हो गया गौड कुट नौट हैव मेड ए मिस्टेक इसवास तो कोई गलती करी नहीं सकता नौर कुड ही हैव डिनाइड लेंचो वांट ही हैड रिक्वेस्टिड और नहीं इसवार लेंचो की मांग को ठुकरा सकता है डिनाइड मांने मना कर सकता है लेंचो ने कहा जब उसने पत्र खोला उसने देखा उसने पैसे हैं तो उसने ये हराइन तो जताई नहीं कि पैसे जल्दी आगे बल्कि उसने जब पैसो गिना तो नराज हो गया और उसने कहा कि इश्वर्स जो है कोई गल्ती नहीं कर सकता और नहीं वो मुझे मना कर सकता है कि जो मेरी मांग थी इमीडेटली जल्दी से ही शिगरता से इमीडेटली शिगरी लेंचो वेंट टू विंडो टू आस दे पेपर तब वो खिड़की पास गया और उसने कहा कि मुझे एक कागज दे दो और एक कलम पैन दे दो अरशा पॉब्लिक रैटिंग टेबल को मतलब साजवणी को टेवल किसी ओंफिस या दाफ़ेटर में जाते हैं दो filled खर्म कारह करते हैं वह पबलिक रैटिंग के लई ए नहीं पे गलात कर दो दंगिभल ने लन्ट ऐसा आइनकी और यह सर्टेशनीटलीgruppe रिंकलिंग का मतलब है ट्योर्यू चड़ाते हैं उसकी मतलब माथे बल पड़ गए रिंकलिंग का मतलब है शिकन माथे बल पड़ना माथे पर शिकन प्रोध की गुस्से की उसकी जो माथे की जो बलते उसने जो है ब्रो ये ब्रो माने आखों की भौ तो गुस्से में उसकी आखों की पियोरिया चड़ गई और उसने लिखा प्रियास से एक्सप्रेस इस आइडिया एक्सप्रेस माने व्यक्त किये इस आइडिया दे विचार उसने अपने विचार उस चिट्खी में लिखे वेन ही फिनिजड जब उसने पत्र समाप क्या ही वेंट तो दी विंडो तब वो खिड़की पे गया तू बाइए स्टैंप उसने टिकट खरीदा स्टैंप पाने टिकट विची ही लिगड़ एंड तब उसने जो है अपने थोग से उसको एफिक्स कर दिया चिपका दिया ऑन दी एडवलाप विद ए ब्लो ऑफ इस फिस्ट ब्लो ऑफ इस फिस्ट मनदब घूसा मार कर घूसा मतला ऐसे करके घूसा मार के उसे चिठी को पे अपने थूप को लगा के और वो जो है उसे गिला करके टिकट को चिपका दिया तर्वंड गार अब्लो ऑफ इन्ट विद दी में बॉक्स उस समय उसने जो है उस पत्र को जो है डिब्बे में डाल दिया टा पोस्ट मास्टर बैंट टू ओपन इट सेट तब पोस्ट मास्टर गया उसे खोला उसमें क्या लिखा था पत्र में जब लैंचो ने प्रोध मे और अपनी मन की भावनाय लिख दी और उसको लेटर बाउस में डाल दिया तो पोस्ट मास्टर ने उस पोस्ट ऑफिस का जो डिबा था उसको फोला और उसे में जो उसकी चिठी दी लेंच यो कि उसे लिकाल के पड़ा क्या लिखा था उसमें जिसके लिए मैं आप से कहा था ओनली 70 पैसो केवल मुझे कितने 70 रुपे ही मिलें मेरे पास पहुंचे कितने रुपे पहुंचे 70 रुपे सैट मी मुझे भेज़ें रेस्ट लेकिन आप जो पैसे भेजना थोड़ा रुपके भेजना कि मुझे रुड़त है वेरी मच लेंचों ने भगवान को कहा कि है इस्वर मुझे पैसे के वर्षकता है मुझे 70 रुपे मिलें लेकिन जब कोई पैसा पेजोगे फोड़ा लेकिन आप इसे जो है मेल के तवारा मत भेजना जाक के तवारा मत भेजना बिकाउस दपोस्ट ऑफिस इंप्लोईज आरे बंच ऑप्रुट्स उसने कहा लेंच उसने कहा जो पॉस्ट ऑफिस में काम करने वाले लोग हैं वो बेइमान लोग हैं बंच ऑप प्रुस कारतियां पर यह बेइमान लोग कि इस आप इस पैसे निकाल लिए इसलिए आप जो है चिठी में पैसे भेजो गए तो सीधा मुझे भेजना डाक्यों द्वारा मत भेजना तुम्हारा लेंचों उसने अंत में अपना नाम लिग दिया और वह चिठी वहां डाल दी तो इस प्रकार से देखते हैं कि लेंच इस प्रक्टिकल विज्डम नहीं था और उसने सहजी विश्वास कर लिया क्योंकि वह इश्वर का बड़ा विश्वास करने वाला वेक्ती था सीधा साधा तो उसने यह भी निसोचा कि मतले जल्दी चिठी कैसे आगे क्योंकि बच्चों चिठी आने जाने में समय लगता ह पार्ट में लेंचों के बारे में किशान लेंचों कितना सीधा साधा आदमी था अब इसके नीचे कुछ ग्लोसरी दे रखी है तो उसके में मीनिंग हम समझ देंगे जैसे क्रेस्ट यानि पीक यानि चोटी इंटीमेटली माने घनिष्टपा से यानि क्लोजली प्रेंडिक एक्स्प्रेशन लुक भाव या मुद्रा ट्रैप्ड यानि धकावा कवर्ड विद हेडि स्टोंस माने होते हैं ओले पीसिज और फ्रोजन आइस और लोकोटस माने होता है टिटी दल माइग्रेटरी वहिंग श्रूपिट तरैग्यू माने आत्रमान अटैप और कंसाइंस माने मन की अंतर आत्मा इनर शाओर हमारे मन में जो चल रहा होगा है तो मारी मन की अंतर आत्मा हैं वो कंसाइंस कहला दिये और पैसोज में वाने कॉइंस या सिक्के और कुरुक्स माने ठाग या बेहिमान डिस परसन या क्रिमिनल्स अपरादी या ठाग या बेहिमान तो यह हमने वर्ड मिनिंग देखे बच्चों और यह आपका चैप्टर सब्सक्राइब को आप अच्छीता से समझ लें उसके वाड़े मिनिंग भी समझ लेंगे और कोई दिक्कत तो आप मुझसे मिलें लेंगे स्कूल में और यह एक्ससाइज जो इसमें लगी विए है इसकारे आपको आगले सब्सक्राइब भेजाएगा परेग्राफ सब्सक्राइब हो सकता है तो आप जो है पड़ाइब करते नहीं से लिख लें कोई दिक्कत तो आप मुझसे स्कूल में मिल सकते हैं धन्यवाद